kidney में संक्रमण हो तो आपको शरीर में कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वैसे तो kidney में संक्रमण के कई सारे कारण होते हैं, लेकिन इसका एक महत्वपूर्ण कारण है यूरिन में संक्रमण होना। ऐसा अक्सर इसलिए होता है क्योंकि आप अपने जीवन में अनावश्यक बदलाव करते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment in Ayurveda में, जहां हम आपको kidney से जुड़ी ज़रूरी जानकारी देते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं कि kidney में होने वाले संक्रमण से आप खुद को कैसे बचा सकते हैं। हम आपको कुछ ऐसे टिप्स देने वाले हैं जिन्हें आप अपने जीवन में शामिल करते हैं तो आपकी kidney संक्रमण ही नहीं बल्कि और कई दिक्कतों से भी दूर रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय और सबसे पहले जानते हैं कि kidney में संक्रमण क्यों होता है। kidney में संक्रमण अक्सर आपके गलत खान पान के कारण होता है। इसके साथ ही जिन लोगों में यूरिन रोकने की आदत हो तो ये भी kidney में संक्रमण का कारण होता है। अगर किसी कारण से ब्लैडर में संक्रमण हो गया तो ये भी आपकी kidney में इन्फेक्शन बना सकता है। यह संक्रमण की ऐसी स्थिति है जिसमें बैक्टीरिया ब्लैडर या यूरेथ्रा में पनपता है, ये बढ़ते हुए kidney तक पहुंच जाता है। kidney में संक्रमण यूटीआई का एक परिणाम है, इसलिए kidney infection को कॉम्प्लिकेटेड यूटीआई भी कहा जाता है। kidney में संक्रमण होने पर आपको बॉडी में कई सारे बदलाव होते हैं। इन बदलावों को अनदेखा करना आपके लिए जानलेवा हो सकता है। चलिए अब जानते हैं कि kidney में संक्रमण के खतरे से आप खुद को कैसे बचा सकते हैं। kidney में संक्रमण से बचना है तो सबसे पहले आप यूरिन रोकने की आदत को दूर करें। भरपूर मात्रा में पानी का सेवन करें ताकि आपकी kidney अंदर से साफ हो सके। अपने आहार में अदरक का सेवन करें क्योंकि इसमें मौजूद gingerols एक एक्टिव कंपाउंड के रूप में काम करते हैं या आपकी kidney को संक्रमण से दूर रखते हैं। इसके साथ ही अगर आप अदरक वाली चाय पीते हैं तो ये kidney में होने वाली सूजन को दूर करता है। अगर आप अपने आहार में अजवाइन लेते हैं तो ये आपके शरीर से एक्स्ट्रा फ्लूइड को बाहर करती है, साथ ही आपकी kidney के काम में उसकी मदद करती है। अजवाइन का सेवन आपकी kidney में बेकार चीज़ें जमा नहीं होने देता, साथ ही ये यूरिन से जुड़ी परेशानी को जड़ से मिटाती है। इसे kidney को एक्टिव रखने के लिए टॉनिक के रूप में प्रयोग किया जाता है। हल्दी भी ऐसी ही देसी दवाइयों में से एक है जो आपकी बॉडी को संक्रमण से दूर रखती है। हल्दी में करक्यूमिन नाम का एक अवयव होता है जो आपकी kidney में संक्रमण की समस्या को दूर करता है। साथ ही ये kidney में हुए छोटे मोटे घाव को अंदर ही ठीक कर देता है, जिससे आपकी kidney में संक्रमण का खतरा कम होता है, साथ ही kidney ठीक रहती है। साथ ही अनार का जूस, गन्ने का जूस, नारियल पानी, मौसमी जूस का सेवन भी आपकी kidney को अंदर से साफ रखता है, जिससे आपकी kidney में खराबी की संभावना कम हो जाती है। नींबू पानी, संतरे का जूस और तरबूज के रस से भी आपकी kidney को स्वस्थ रखने में सहायता मिलती है। इन सभी में विटामिन सी यानी सिट्रिक एसिड होता है। आपको बता दें कि सिट्रिक एसिड आपकी kidney के टिश्यू को डैमेज होने से बचाता है, साथ ही ये kidney में स्टोन के खतरे से भी आपको दूर रखता है।
इसके साथ ही आप रोज़ाना अपने जीवन में योग और व्यायाम को शामिल करें, यह आपकी kidney में होने वाले संक्रमण को दूर करता है। ये हैं कुछ खास उपाय जिससे आप किडनी संक्रमण के खतरे से खुद को दूर रख सकते हैं। उम्मीद है आपको जानकारी समझ आई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपकी kidney में कोई भी समस्या है तो इसको अनदेखा न करें और अगर आप अपनी kidney के लिए इलाज लेना चाहते हैं तो ayurvedic ilaj सबसे सुरक्षित है। अगर आप kidney के लिए सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपचार चाहते हैं तो इसके लिए आप karma ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। karma ayurveda आपको पूरी तरह प्राकृतिक इलाज देता है जिसका आपके शरीर पर कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट से भी दूर रहते हैं। अगर आप kidney की किसी भी परेशानी में हैं और अच्छा और बेहतर उपाय चाहते हैं तो आप karma ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊँगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।